ओके चलो, स्टार्ट करते हैं इसका लेक्चर इसमें अभी तक हमने इलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स स्टार्ट किया था, इलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स इलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स पॉइंट चार्ज से स्टार्ट हुआ था हमने coulomb law किया coulomb law point charge पे लगाया फिर coulomb law करने के बाद हमने थोड़ा सा और level को increase किया rod और point charge के उपर coulomb law लगाया rod और point charge करने के बाद ring और point charge पे last time लगाया फिर कुछ periodic motions को भी discuss किया कि शायद कोई simple harmonic motion या periodic motion के अंदर कैसे detect करना है कि या check करना है कि charge SHM में है या नहीं है यह हमने discuss किया अब फिर continue करते हैं यह sheet no.3 है शायद आपकी handwritten sheet में sheet no.3 यह rod वाली problem हमने कर ली थी एक problem थी इसमें यह यह problem है इसके अंदर आपको कुल मिलाके तीन charges given है पहला charge given है minus q3 दूसरा charge given है q2 तीसरा charge given है minus q1 यह तीन charges आपको question में given है आपको यह कहा जा रहा है इस question के अंदर कि यह जो minus q1 है इस पे minus q3 ने and q2 ने force लगाई क्योंकि जो minus q1 है it is surrounded by two charges उन में से एक charge minus q3 और दूसरा q2 है तो minus q3 ने भी force लगाई और q2 ने भी force लगाई एक question मनता है कि charge minus q1 के उपर net force निकालो तो अगर question है कि minus q1 के उपर net force निकालो along x-axis x component of force निकालो मतलब forces तो दो act कर रही है ये भी कर रही है और ये भी कर रही है उसने ये कहा question में कि x-axis के along force निकालो अब x-axis के along एक force तो मुझे दिखाई दे रही है f12 वो तो अलड़ी x-axis के along है लेकिन जो f13 force है वो x के along नहीं है वो xy plane में है तो मुझे f13 का component लेना पड़ेगा इस x-axis के along और जो component आएगा उसमें f12 को add करना पड़ेगा तो net answer आएगा मेरे पास along x-axis तो x-axis के along अगर आपको force निकालनी है तो सबसे पहला काम क्या करना पड़ेगा एक तो ये निकालनी पड़ेगी ये तो ही x-axis के along इसकी value क्या होगी इसकी value होगी 1 by 4 pi epsilon 0 magnitude of charge q1 into magnitude of charge q2 divided by इनके बीच में distance कितने है b, b का square तो 1 by 4 pi epsilon 0 q1 q2 by b का square क्या ये point clear है यहां तक similarly minus q3 और minus q1 के उपर जो force है 1 by 4 pi epsilon 0 q1 magnitude q3 divided by a का square तो forces का magnitude निकालने में तो कोई problem नहीं किसी को बस point यह कि अगर ये angle थीट है तो ये angle भी थीट है तो इसके दो component होंगे एक cos component और एक sin component क्यूंकि मेरको मेरा answer x-axis के अलोग निकालने है तो x-axis के अलोग net force क्या होगी इन दोनों forces का sum जोगा वो net force के equal होगी तो point clear है यहां तक तो net force की जो value आएगी x-axis के अलोग वो इन दोनों का sum आएगा अब इन दोनों के sum में f12 तो मुझे पता ही है इसमें और इसमें force है यही 1 by 4 by epsilon not q1 q2 by b square and इसका component क्या होगा f13, f13 का मतलब 1 और 3 के बीच में force तो 1 और 3 की force भी मुझे पता है 1 by 4 by epsilon not q1 q2 q3 by a square into sin theta तो यह मेरे पास net force आ गई common निकालने ना इसमें से along x-axis पर question में यह पूछा गया था कि आप इसमें force निकालो net force x-axis के along किसके proportional है तो ऐसा option आपको given होगा कि यह force इसके proportional है यह force इसके भी proportional है तो चार options given होगे उनमें से यह option given था तो आपने यह option को mark करना है मेरा काम class में net force निकालने का है proportionality कौन किसके proportional होगा वो आपको option से अपने आप पता लग जाएगा तो क्या यह point सबको clear है कि question कैसे करना है ठीक और इसी sheet का एक हाँ बोलो तो वो first step इसे बता दो वो समझ नहीं आया कि वो f13 sin theta कैसे आया first में क्या नहीं समझ में आया तो वो जो आपने fx लिखा रहो इसमें equal to f13 sin theta वाला नहीं नहीं f13 है 1 and 3 1 by 4 pi epsilon naught q1 q3 यह रहा f13 यह है तो इसके अंदर मैंने यह लिखा कि f12 का मतलब 1 और 2 के बीच में force मतलब q1 and q2 के बीच में force q1 q2 by b square ऐसी q3 और q1 के बीच में force q1 q3 by a square ऐसे है समया रहे है ओ के साही है ठीक है तो इस sheet में एक और question pending था बोलो जो एक जो force है इस minus ने इस minus को repel किया ठीक है इस plus ने इस minus को attract किया लेकिन सारे factor तो minus q1 पे draw करने है ना इसा है ना minus q1 ने कुछ नहीं किया net force minus q1 पे निकलेगी तो q2 ने minus q1 को खींचा attract किया तो vector मेरी तरफ और इसने इस minus q1 को repel किया तो इस तरफ vector draw इस पे होने है ठीक तो point clear है यहां थक तो एक तो यह point है इसमें दूसरा इसके अंदर ने एक और question था जो यह question था यह वाला देखने में कुछ ऐसा लग रहा है जैसे क्या complicated सा question है है नी इतना ring वाली problems हम यह पहली बार नहीं कर रहे है अगर आप plus one की बात करते हैं तो plus one के अंदर यह ring वाली problem circular motion में एक बार discuss हुई हुई है तो circular motion में एक circle में ring घूम रही है तो वो tight हो जाती है उसमें tension निकालो ring की tension निकालो ऐसी problem क्यों हुई है second ring वाली same problem की थी surface tension की objectives के अंदर जब surface tension की problem आती है कुछ लोग कहेंगे कि हमें याद नहीं पताने हमने की भी नहीं शायद तीसरी problem ring की अब करेंगे चौती करेंगे magnetic effect में चार बार यह ring की problems आती है तो आज आप सीख लोगे तो surface tension और circular की problem भी clear हो जाएगी magnetic की भी हो जाएगी आज मानलो अगर आप यह छोड़ दो गए तो हर जगा जहां को ring देखेगी ना वाँ problem ही problem रहेगी हलाकि मैं इसका end में shortcut बता दूँगा आपको यह कुछ करने की जुरत नहीं पड़ेगी इसका end में shortcut formula याद करेंगे इसका बट अगर मैं सीधा कहूँ कि वह formula ऐसा होता है तो आप यह पूछ सकते हो इस formula कहां से आया तो फिर उसके लिए और कल को थोड़ा सा भी complicated question हो गया तो फिर आपको question attempt नहीं कर पा हो गया तो इस वज़े से मैं आपको पुरा detail में ही समझाता हूँ कि actual में ring की problem solve करते कैसे है सबसे पहली चीज़ आपको कि ring की problem तो last time भी की थी तो इसमें क्या खास है वह अलग problem है वह यह problem है ring इस तरीके से पड़ी हुई है और उसके axis पे चार्ज पड़ा हुआ है और वह move कर रहा है because ring का charge उस point charge को खीच रहा है यह problem ऐसी नहीं है यह problem ऐसी है कि suppose करो आपके पास एक ring है suppose आपके पास एक ring है कुछ इस तरीके से यह एक ring है ठीक है इस ring के उपर charge distributed है कितना capital Q ठीक है capital Q ring के center पे एक charge है positive small q आप बस मुझे यह बताओ small q capital q को क्या करेगा repel मानतों यह चीज small q इस capital q को क्या करेगा repel और अगर मैं यह बोलता हूं कि यह ring is elastic in nature तो ring थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी अगर रपरेवैंट की तरह है यह थोड़ी सी elastic है तो थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी size में क्योंकि आपने q ने capital q को repel किया तो थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी यह तो नहीं होगा कि बड़ी होती जा रही है होती जा रही तूट गई पता नहीं ऐसा तो इसमें question में given नहीं है तो मेरा यह कहने का मतलब है कि अगर small q charge center पे है और capital q हम इसे repel करवा रहे तो रिंग अगर थोड़ी सी बड़ी हो जाए और एक equilibrium position इसने attain कर ली ठीक मालनो यहाँ पर आकर यह रूक गई अब rubber band में तो ऐसा होते ही न rubber band के नीचे mask लगा दो rubber band क्या होगा expand होगा और फिर एक position पे आगे रूक जाएगा यह तो नहीं expand तूट भी सकता है यह नहीं करें तूट नहीं सकता अगर ना तूटे it is elastic in nature तो क्या होगा उस case में rubber band खींचे और रुक जाएगा तो ऐसे यह भी रुक गया तो यह ring जब अपने size से काफी बड़ी हो चुकी है equilibrium पे तो आपको ऐसा feel नहीं होता इसमें tension आ जाएगी tight हो गया तो tension आ जाएगी rubber band में भी tension आ जाती है तो खींचती हो तो tension आ जाती है इसमें tension आ जाएगी तो मेरा पहला question है find tension in ring question बाब में solve करेंगे find tension in the ring तो आप ring के टेंशन निकाल तो क्या है तो ring की ऐसी जितनी problems आएगी उनमें एक ही technique है जिसमें tension निकालनी होती है circular rings की वो कैसे निकलती है वो मैं आपको बताता हूँ तो पहला point clear है question को छोड़ो की sheet में क्या question है आप बस यह समझो कि आपको क्या निकालनी है tension in the ring ठीक है तो इस question के अंदर अगर आपको tension निकालनी है तो start करते है कि suppose करो यह एक ring है ठीक है इस ring के capital Q charge है इस ring के center पे small Q charge है ring की tension का मतलब ring की force निकालना और ring की force निकालने का मतलब force is a vector और vector कभी goal होता नहीं, vector तो एक बिंग straight होता है तो आपने क्या करना है एक standard procedure है इसका कि ring की इस type की problem जिसमें को tension निकालनी होती है आप इसका small element consider करें मान लो यह element है जिसकी length कितनी है dl आपने एक piece ले नहीं है इसका चोटा सा बहुत चोटा यह बहुत बड़ा दिखाया है ताकि आखरी student को दिखे otherwise this element is very very small कितना dl पिर आपने क्या करना है आपने इसमें dl लेके आपने इसमें dl लेके यह लो इस dl element ने इस dl element ने center पे यह center है ठीक center पे angle बनाया कितना angle बनाया theta इसने भी theta और यहां से यह भी theta 2 theta आपको कि total angle theta ले सकते हैं total angle theta तो आदा आदा क्या हो जाएगा theta by 2 and theta by 2 तो यहां पर angle क्या बना theta theta इस ring के अंदर tension है तो आप एक जैसे वह velocity tangential बनती थी ना velocity tangential है तो tension भी tangential बनेगी और tension मिशा equal and opposite होती है तो एक tension इधर एक tension इधर equal and opposite तो यहां तक rule clear है जब भी रिंग के अंदर tension की problem आईगी पहला rule consider a small element उस element ने angle बनाना है theta and theta फिर tension आपने tangential टो करनी है फिर आपने क्या करना है यह आपका मानलो x-axis है कुछ इस तरीके से और मानलो यह y-axis की लाईन है कुछ इस तरीके से ठीक क्या हुआ इसका फायदा फायदा यह हुआ कि अगर यह theta है तो यह angle भी क्या होगा theta alternate angle clear है तो अगर यह theta है यह radius है और यह tangent है radius और tangent max में कितने angle पे होते है 90 तो अगर यह theta है तो यह वला angle कितना बना 90 minus theta right clear है यहां तक तो गोगि total angle इनकी बीच में 90 और यह y-axis और x-axis भी 90 पे होते है तो अगर यह 90 minus theta तो यह angle भी exactly क्या बनेगा theta clear है यह theta और ऐसी अगर यह theta तो यह भी क्या बनेगा theta तो point number one clear है यह geometry clear है तो पहला procedure क्या है ring draw करो element लो, tension, tension, td इस तरी कैसे टिंगेंशन लो x-y-axis लो यह theta तो यह theta यह theta तो यह theta clear है online वालों को clear है yes sir yes sir तो यह एक point हो गया आप गोगे इतना याद करना पड़ेगा कैसे कुछ change हो गया तो कुछ change नहीं होगा कोई कुछ change नहीं होगा यह standard है ऐसे ही बनेगा हमेशा आप गोगे क्या frequency है question आने की बहुत कम बहुत कम इतना कम की मुझे खुद नहीं बता गी किस साल में कब आया था आपको क्यों करवा रहे हो क्या पता आजाए रिंकी problem ठीक है तो मुझे तो पता नहीं की आएगा नहीं आएगा तो मैं तो करवाओं गई और फिर इतना लंबा कैसे करेंगे इसका answer याद करेंगे और क्या करेंगे तो answer सीधा याद करवाद हो फिर आप पूछोगे कि हुआ कैसे तो इसलिए पहले हुआ कैसे फिर एक line का answer है सीधा answer दिया करेंगे ठीक पर अगर कल को question change हो गया या किसी और unit के अंदर लगाना पड़ गया अब कितने answer याद करवाऊंगा या आप खुद आप की जिन फील हुआ नहीं आप मुझे पढ़ना चाहिए अब मुझे सीध निकालनी है पढ़ोगे तो किताब पढ़ोगे किताब पढ़ोगे तो यह question दो मिलेंगे फिर उसके method भी मिलेंगे आपको गया बड़ा लंबा question है समझ में नहीं आ रहा है क्या किया तो यह पता होना चाहिए कि हम क्या कर रहे है exactly ठीक तो यह tension and tension T अब tension के दो components है पहला component T का यह component क्या बने का T cos theta right और नीचे की तरफ T sin theta उसी तरीके से T और यह T T cos theta और नीचे की तरफ T sin theta right clear है यहां तक ठीक अब दूसरा point T cos theta और T cos theta vector इक दूसरे को कर गए cancel cancel हो गया यह element कितना बड़ा है यह बहुत छोट है reality में यह element is very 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 small बहुत ही छोट है अब सोचो अगर यह element बहुत छोट है मैं छोटा बना रहा हूं इसे तो यह बहुत छोटा करने से यह angles भी बहुत जादा छोटे है और अगर यह बहुत छोटा diagram बने तो T sin theta T sin theta इतने दूर नहीं बनेंगे थोड़े से पास हो जाएंगे and इतने पास हो जाएंगे कि आपको appear होगा कि वह कहां एक्ट कर रहे हैं towards center क्या यह point clear है ऐसे act करेगा कि यह 2 T sin theta force कहाँ कर रहे है almost towards center यह point भी clear है यहां तक अब equilibrium लाने के लिए net force क्या होने चाहिए 0 x axis की force तो हो गई cancel नीचे की force कितनी है 2 T sin theta अब यह q ने इस element पे small charge कितने dq total charge अगर q है तो element की उपर कितने है dq तो इस q ने dq को क्या किया होगा repel by a small force df इस df की value क्या होगी df की value होगी 1 by 4 pi epsilon 0 dq into q point charges और मान लो इसका radius अगर a है divided by a का square और अगर मैं बोल रहों कि ring equilibrium में है तो इसका मतलब df force upward force must be equal to downward force तो equilibrium maintain होगा क्योंकि x-axis की forces तो cancel हो गई तो y-axis की forces को भी मैंने equate कर दिया upward force is equal to downward force क्या यह point clear है यहां तक ठीक तो कहां से numerical problem start होगी पहली equation क्या बनेगी वो समझ में आ गई कि ring expand हुई क्यों थी electrostatic force of repulsion अभी expand क्यों नहीं हो पा रही क्योंकि 2t sin theta ने उसे क्या कर दिया equate कर दिया clear है excuse me sir sir यहां q dq को repel कैसे कर रहा है sir यहां q dq को repulsion कैसे हो रही है यह positive नहीं है point charge और यह भी तो positive है तो positive positive को क्या करेगा repel तो repel करेगा okay sir ठीक है तो आपको यह logic समय आया पहले कि repulsion की force element पर क्या होगी यह समय में आया कि repulsion की force क्या होगी और इसके अंदर equilibrium क्यों maintain होगा क्योंकि ऊपर की force is balanced by नीचे की forces ठीक है यहां तक यह पहला rule है तो अगर कोई पूछे tension निकालो question तो tension निकालो तो tension निकालने के लिए यह equation से शुरू कर लेंगे और tension को निकाल लेंगे जब भी max में angle छोटे होते हैं तो max का rule है कि sin of small angle can be written as angle sin theta can be written as theta जैसे angle इतना छोटा है कि 0 है तो sin 0 क्या होगा ? 0 angle इतना छोटा है कि वो 0.1 है तो answer क्या होगा ? 0.1 यह तब है जब angles बहुत छोटे हैं और हमारे इस case में angles सच में छोटे हैं और अगर angles छोटे हैं तो यहां से df is equal to 2t sin theta can be written as theta यह rule भी clear रहे हां तक ? ठीक समझ में आ रहे हां तक ? अब last rule दो चीज़ें और उसके बाद यह question खत्म पहला rule df की value में dq क्या होगा ? यह रहा dq अब dq small charge रिंग के उपर रिंग के उपर charges कैसे distributed होते हैं ? रिंग के उपर charges या किसी भी body पर कैसे distributed होते हैं ? तीन तरीके से charge distribution होती है या तो length wise या area wise या volume wise अगर आनलो आप ring लेते हो या thin rod लेते हो और ring भी by default thin ही होती है तो इसके उपर जो charge है वो length wise distributed होता है अगर आप बात करते हो कि इसकी area wise जैसे disk है, disk के उपर charge कैसे distributed है over its surface area और ऐसी solid जो जैसे कोई fair है तो charge कैसे distributed है over its volume तो point clear है याँ तक ? तो अब इस case में इस case में आपको क्या given है ? कि total जो length है मान लो अगर मान लो small a radius है small a radius है इस ring का तो length कितनी है ring की ? 2 pi a तो 2 pi a length है तो charge कितनी है ring का ? capital q तो 2 pi a length में charge कितनी है ? unit length में charge कितनी है ? q divided by 2 pi a और हमारी length कितनी थी small कितनी ? dl तो charge कितने q divided by 2 pi a into कितना ? dl यह क्या आ गया ? dq तो dq समझ में आ रहे है charge per unit length को length से multiply करते हो dq आ जाएगा तो point समझ में आ रहे है यहां तक हमने rod के case में भी बिल्कुल ऐसे यूज किया था तो point clear है यहां तक कि हमने इसमें क्या निकाला ? हमने इसमें small charge निकाल दिया कैसे निकाला ? q by 2 pi a into dl clear है यहां तक ? ठीक तो जो force की problem की बात हो ली थी न force की problem में charge क्या put करेंगे dq निकाल दिया ठीक हो गया ? अब last एक चीज और मुझे बता नहीं है उसके बाद यह question बिल्कुल हो जाएगा कि वो यह पता नहीं क्या हो रहा है छोड़ो देखो suppose आपके पास जैसे मैं बताया कि यह एक ring है और यह छोटा सा element है कितना element है ? dl राइट और यह total angle कितना था ? to the top तो radius क्या था ? तो आपने sector सुना होगा यह sector है तो angle is equal to arc by radius यह सुना हुआ है तो angle इसमें कितना है ? 2 theta r की किती है इसमे ? dl radius कितना है ? a तो आप 2 theta को dl by a भी put कर सकते हो तो जो मैंने equation बनाई थी यह बनाई थी df is equal to 2t sin theta अगर आपको यादो तो df is equal to 2t sin theta यह equation मैंने आपको बना के थी right ? इस equation में df is equal to 2t theta अभी बनाया था मैंने df की value क्या थी ? 1 by 4pi epsilon 0 q into dq by a square is equal to 2 into theta into t एक ही बाद है 2 theta पर लिख लो dq मैंने अभी आपको निकालना सिखाया 1 by 4pi epsilon 0 q divided by a square into dq dq क्या था ? capital q by 2pi a into dl is equal to 2 theta 2 theta किसके equal है ? dl divided by a into t dl से dl क्या हो गया ? cancel निकाल लेना t आंसर आगया यह answer होगा tension का method clear है आपको गया कि यह तेंशन कूछी जाए तो यह पूरा operation करना पड़ेगा बैठके पूरा खोलना पड़ेगा और यह 2 theta theta angle कुछ नहीं करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा बस पेपर में जाना सिधा मां कर देना है क्या मां करना है? टेंशन का फॉर्मूला 1 by 4 by epsilon 0 q into q by a का स्क्वेर बस एक extra term है नीचे 2 pi done objective question यह तो objective में आपड़ेगा यह तो objective में आपड़ेगा तो आगे तो यह करेंगे मेर से पूछोगे तो मैं यह करूँगा पर हाँ अगर कोई और चैप्टर में मुझे कॉंसे कॉंसे करना पड़े मुझे कॉंसे बदाएगी कैसे लगा क्लियर है तक ठीक है तो टेंशन आ गई अब इस यह सेम स्टेप जो मैं करके दिखा इस सेम ठीक है यह देखो ना 2 F D F is equal to 2 T theta 2 theta angle is arc by radius टुट किया टेंशन आ गई तो पेला point क्लियर है तक तक टेंशन निकल जाएगी अब दूसरा point है इसी के अंदर यह question थो लंबा था इस question में सिरफ टेंशन ही निकालने को कहा था इस question में आपको एक और concept use करने को कहा गया जिसका नाम है young's modulus अब young's modulus सुनते ही अब लोग सोचे है अच्छा अब यह property वो elasticity भी use करवाएगा कभी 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 कितनी राग एक साल में एक भार वहाँ आज वही दिन एक बार उसके लास्टडी यूज नि होगी बस यह एकी बार है ठीक तो अब हो कहेगा कि एक जैसे रिंग मैं क्यों कर रवा रहा हूँ कappelle को मैं question क्री इस असान भी कर सकता हूं तो आपको यह बताया चाहता था कि कोई भी अगर मानलो एक स्ट्रिंग इवन आपको मानलो आपको एक स्ट्रिंग इवन है या कोई भी एक रॉड है कुछ भी है यह इलास्टी की नेचर है तो यहाँ पर इसकी लेंद क्या है एल और फोर्स क्या है इसमें एफ ठीक है तो आपने क्या किया इस रॉड को खींच के थोड़ा लंबा कर दिया कितना लंबा कर दिया अग्या कर दिया तो इंक्रीज इन लेंथ यह माननों क्रीज इन लेंथ कितनी है इसमें डेलका एलका पर देल्टाएल 93 लेंथ है तो अगर आप डेल्टाएल को far. औरीजनल तो जो materials elastic की nature है वहाँ पर concept young modulus का use होता है तो young modulus का formula होता है कि stress divided by strain तो stress क्या है force by area, strain क्या है इसमें delta L by L तो यह formula आपने याद रखना है तो याद हो गया है इसमें इस question में क्या निकालने आपको अगर आप इस question को देखें तो इस question में आपको young modulus निकालने क्या है इस पूरी wire का मतलब ऊपर चो question चल रहा है find the young modulus of the wire and क्या given है आपको radius given है wire का small a और आपको एक और चीज भी given है और वो है cross sectional area a यह भी given है cross sectional area a given है क्यों given है क्योंकि जब भी आप young modulus की problem solve करेंगे तो force f apply की जाएगी कहाँ पर इसके cross section area पर जैसे कोई भी अगर यह ring है यह ring की wire है यह cross section area है तो pi a square area लेना अपने आपने क्या लेना है wire का cross section का area लेना है clear है यहाँ तक ठीक तो अब wire की tension निकाल चुके हो wire के अंदर की tension निकाल चुके हो उसके cross section area से अगर divide करनेंगे तो उसका stress आजाएगा force by area यानि कि अगर मैं पूछू इस मेरे इस question में मेरे इस question में stress की value कितनी है तो आप बोलेंगे tension T divided by cross sectional area force by area में force की जिगा tension area जिगा cross section area clear है तो मैंने पूछा कि यहाँ पर क्या निकालना है यंग modulus निकालना है तो यंग modulus में force by area delta L by L तो यह step भी clear है यहाँ तर ठीक है तो फॉर्मला लिख रहा यंग modulus का अब अब tension T हमने अलड़ी निकालनी जो भी वो किया था तो option पर डिपेंड करते है objective पर कैसा पुछा जा रहा है अगर answer T की form में तो T की form में छोड़ दो मत पुट करो अगर वो बड़े form में तो tension की value पुट करनी पड़ीगी यहाँ पर आपको tension की जगा into वायर की original length क्या थी उसका circumference कितना 2 pi A जब वायर बड़ी हो गई तो उसकी length कितनी हो गई 2 pi into A plus delta A क्योंकि जब वायर बड़ी होगी उसका radius भी बड़ा हो जाएगा पहले radius कितना था A अब कितना A plus delta A यह step clear है यहाँ तक तो नई length कितनी है 2 pi A plus delta A कुरानी कितनी है 2 pi A क्लियर है यहाँ तक तो इन्हें minus करेंगे तो यह क्या है आपके पास increase in length delta A तो जहां पर delta जहां पर length यूज होनी है जहां पर question में L यूज होना है L का मतलब original length और original length कितनी है 2 pi A delta L कितने है 2 pi into delta A तो यहां से solve करके आपके पास क्या जाएगा यह answer आएगा या तो option में यह answer होगा तो T की form में mark कर देना नई तो हो सकता है tension की value जो मैंने उपर निकाली थी वो put करनी पड़े और answer आपको mark करना पड़े कॉंसेप्ट समझ में आगया कि how to calculate young's modulus ठीक है आने का चांस rare है इस sheet पे NCRT यह sheet नहीं NCRT कि इसमें NCRT में कुछ नहीं आएगा चीप नम्बर थी वो कर रहे हैं not for NCRT इसमें कुछ नहीं आएगा point charges पर आएगा even मैं मैं में मैं में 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 नहीं में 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 सा पेपर देह रहा है 21 वार भी टेबल पड़ी है पहले तीन question point charge की ओपर ही आई में में के अंदर भी कोई नहीं रोड रॉड रिंग नहीं आई, पॉइंट चार्ज यार, Q1, Q2, Q3, 3, पॉइंट चार्ज या क्वेश्चन, तो इतना भी मुश्किल पेपर नहीं है, बट क्यूंकि हम तो सारई ही करेंगे, हमें क्या बतागा, आपके भारी में क्या येगा, तो सारई ही करेंगे, अबने डिसकस करनी है, अबजेक्टिव शीट थी, अबजेक्टिव शीट नमबर 3 थी है, ठीक है, तो ये पहला कोश्चन था, कितने लोगों ने ट्राई की ये शीट, ओके चेक करते हैं, डाउट सेते हैं, तो डाउट सोंगे कुछ थोड़े से, देखो, तो इसके अंदर तो, first question, कितने लोगों को डाउट है कि नहीं संवे जाए कैसे करना है, कितने लोगों को समंज मेय जाए कैसे करने है, घजह ठीक है, देखो, सबसे पहली देखो, सबसे पहली चीज, first question के अंदर, क्या गिवन अपको इसमें, first question के अंदर आपको ऐसा given है कि दो charges है एक Q और एक Q straight line में है ठीक है, straight line में दो charges है और ये एक तीसरा charge है minus Q जो किस में घूम रहा है इना circle, circle में घूम रहा है तो minus Q circle में घूम रहा है कैसे घूम रहा है इस जो AB line है ये जो दो charges है इसके perpendicular plane में घूम रहा है तो ये AB charge बिल्कुल screen पे उपर है minus Q out of plane यानि कि इसके perpendicular plane में है कुछ इस तरीके से तो point clear है या तक तो AB charge हो है जो दो charges है वो AB इस तरीके से पड़े हुए है and minus Q charge हो है वो इस तरीके से इसके इस तरीके से घूम रहा है point clear है यहां तक अब question यह है कि minus Q charge घूम रहा है minus Q charge किस में घूम रहा है in circle circle में घूमने के लिए कौन सी force चाहिए centripetal तो हमें क्या निकालनी पड़ेगी कि कौन प्रोवाइड कर रहा है इसमें centripetal और हमने finally निकालना क्या है हमने निकालना एंगुलर विलॉस्टी जिसका सिंबल क्या होता है omega angular velocity omega तो इसका मतलब centripetal force जो भी होगी उसकी value किसके साथ equate की जाएगी centripetal force के दो फॉर्मूला से है या तो mv square by r है या mr omega का square है तो जो भी centripetal force है must be equal to mr omega square क्यों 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 कि मेरे को क्वे निकालना है omega हालागी mv square by r भी बुट कर सकता हूँ पर फाइदा नहीं होगा क्योंकि मेरे को omega निकालना है दो भी में अगई साथ काम करोगा तो point clear है या तक good out इसमे थीक तो पाम करते हैं पहले यह decide करते हैं कि इसमें centripetal force इसको मिल कैसे रही है तो इस question के अंदर कुछ ऐसे यह question given है कि ये दो charges हैं ये दो charges हैं एक capital Q और एक capital Q ऐसे हैं तीसरा charge minus Q कैसे घूम रहा है इना circle इस तरीके circle में खूम रहा है इसका radius इसका जो radius है वो कितना given है R ये distance आपको question में given है D और ये भी कितना given है D clear है यहां तक अब minus Q को force कौन लगाएगा इसके surrounding charges surrounding में कौन है एक capital Q और एक capital Q दो charges कितनी लगाएगा ये capital Q minus Q को अपनी तरफ क्या करेगा attract उसी तरीके से ये capital Q भी इस minus Q को अपनी तरफ क्या करेगा attract good out इसमें ये point clear है यहां तक ठीक तो कितनी force से attract करेगा निकाल लेते हैं तो अगर ये angle ठीट है तो ये force अगर F है तो इस F का magnitude तो निकाली सकते हैं 1 by 4 pi epsilon 0 magnitude में Q into Q divided by अगर ये D है ये R है तो ये क्या हुआ under root of D square plus R square तो under root of D square plus R square का whole square तो क्या ये point clear है all in बालों को clear है ये तो इसमें ये term आगई आपके पास ठीक है अब उसी तरीके से ये same force यहाँ भी act करेगी right एक काम करते है इसमें इसके अंदर जैसे suppose ये माल नेती है ये आपका x-axis है कुछ इस तरीके सी इसके लाइन के parallel बना रहा हूँ बस में such that अगर ये थीट है तो ये angle भी क्या होगा थीटा तो ऐसी अगर ये थीटा है by symmetry तो ये भी क्या होगा थीटा clear है यहाँ थीटा थीटा clear है right और last ये force F है तो थीटा के साथ वाला component क्या बनेगा F cos थीटा और नीचे क्या बनेगा F sin थीटा उसी तरीके से इस F का component F cos थीटा और नीचे की तरफ F sin थीटा ये component of force इस component को क्या कर गया cancel तो net force towards center कितनी है 2F sin थीटा और center की तरफ जो force है जो act कर गया किसी भी particle को उसको क्या बोलते है centripetal force clear है तो इसमें centripetal force कितनी है 2F sin थीटा cos cos component आपस में क्या कर गया cancel 2F sin थीटा must be equal to m r omega का square क्या ये rule clear है यहां तक समय आ रहे है यहां तक तो ये equations से आपका answer आएगा values put कर लेते हैं अब इसमें values put करते हैं थीक है यह देखो तो exactly मैंने यही किया इसमें 2F sin थीटा is equal to m r omega का square S की value जो मैंने आपको गई वो put कर ने sin थीटा की value क्या होगी this height यह height कितनी है r और this hypotomy उसकितने है under root of r square plus d square तो यह sin थीटा पुट कर दिया m r omega का square इसमें values आपको अलमुस्ट सारी given होगी charge पता है d पता है r पता है d पता है mass पता है omega नहीं पता तो यहां से omega कैन बी calculated check करना पड़ेगा मैंने check नहीं किया but आपको method क्लियर है कि कैसे से solve करना है बोलू मैंने की अनियर मैंने सीधा लिखा हुए कितना रहे answers का 400 रहे 400 रहे answer आप एक बार चेक कर लेना वैसे मुझे पता नहीं answer आ रहे नहीं आ रहे एक बार चेक करना sin theta में यह height कितनी है r और यह यह right angle triangle ऐसे लेना पड़ेगा right angle triangle यह लेना है यह यह और यह तो यह कितने r और यह कितने under root of d square plus तो sin theta क्या होगा r divided by this यह put किया है तो 2 2 force की जगा है पूरी force sin theta की जगा sin theta ऐसे ठीक तो चलो यह concept है तो आपको यह point समझ में आता है कि कैसे करना है इसके अलावा जितने भी इसमें questions है मेरे खाल से point charges के ऊपर है वैसे सारी sheet ही मेरे खाल से point charge के ऊपर है यह तो अलग लग तरीके से question को पूछा गया इसमें question number 3 में क्या इसमें लिखा हुआ था unit charge चेक लिखा हुआ है तो किते लोगों को doubt है इसमें unit charge यह निकल गया question को doubt इसमें no sir ठीक है okay ठीक है direction बतानी थी इसमें question number 4 में doubt 4 भी clear है yes sir doubt है अच्छा ठीक fourth question क्या है fourth question है three charges are placed at the vertices of an equilateral triangle of side A as shown तो इसके अंदर आपको क्या given है तीन charges है पहला जो charge है वो capital Q यहां पे है यहां पे है and यहां पे है तीन charge equilateral triangle है right force experience my charge particle at vertex A इसके उपर force in direction BC यह BC है यानि की x-axis क्या रहे A particle के उपर force along x-axis direction normal to BC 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 is क्या होगी यह question में निकालना है okay उसने यह पूछा कि इसके उपर charge पे force किस ने लगाई q & q ने लगाई net force लगाई होगी पर मेरे को net force चाहिए नहीं मेरे को force किस पे चाहिए मेरे को इस पे force चाहिए और along क्या चाहिए y-axis चाहिए क्यों perpendicular to BC तो perpendicular to BC y-axis में force क्या होगी यह बताओ एक काम करो force होगी क्या पहले इसको एक बार चेक करते हैं देखो सबसे पहली चीज इसमें एक charge minus q यह रहा एक charge plus q यह रहा given है एक charge plus q यह रहा यह भी given है clear है सबसे पहला rule इस plus ने इस plus charge को क्या किया अपने से दूर repel किया क्या यह point clear है capital q ने capital q को repel किया क्या point clear है minus q ने capital q को अपनी तरफ attract किया यह point भी clear है तो एक force इसके उपर अगर net force पूछी जाए तो कौन लगाएगा एक यह लगाएगा और एक यह लगाएगा तो इसने इसको repel किया और इसने इसे attract किया rule number one clear आपको जो force निकालनी है वो y-axis में निकालनी है एक काम करो वैस्तो हम इसको पैलोग्राम से net force निकाल सकते हैं पर उस net force पूछी नहीं उसमें force पूछी along y-axis तो एक काम करो अगर यह angle थीट है तो उस case में यह angle भी कितना है थीट है और अगर यह angle थीट है by symmetry तो यह angle corresponding से क्या हो जाएगा थीटा यह alternate से थीटा यह corresponding से थीटा तो इस force के दो component होंगे एक थीटा के साथ component जिसकी value क्या होगी F cos theta और एक perpendicular component जिसकी value क्या होगी F sin theta similarly इस F के भी दो component होगे थीटा के साथ का component क्या होगा F cos theta और perpendicular क्या होगा F sin theta क्या है point clear है अब मुझे जर्व एक शीज़ बताओ कि इस question के अंदर x-axis के along net force क्या होगी इन दोनों को क्या कर दे add add करेंगे net force आएगी y-axis में net force क्या होगी अब y-axis में perpendicular to BC यह vector इसे क्या कर गया cancel तो net force y-axis में क्या आएगी 0 तो answer क्या आएगा 0 हलांकि net force 0 नहीं है y-axis की force 0 है quit out point clear है यहां तक अगर x-axis तो फिर 2f-cost-heat answer है y-axis में 0 है और x-axis में 2f-cost-heat है net force में 2f-cost-heat है quit out इसमे clear है यहां तक next कि स्ट्रिंग वली problem बहुत देखने को मिलेगी आपको कि स्ट्रिंग वली problem बहुत आती है आप यहन कोपटिशन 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 आप NCRD किताब कोड़ोगो कि स्ट्रिंग बली problem तो उसके अंदर इसमें बहुत मिलेगी आपको तो इस टाइब की problem important problems हैं जिसमें strings के साथ कोई मास लगा होगा उस पर चार्ज लगा होगा सबसे पहली चीज अगर आपको प्लस फन याद हो फोर्स याद हो तो उसके अंदर हम क्या करते थे उसमें यह करते थे कि जैसे suppose करो आपके पास ठीक लेट अपके पास कोई भी एक स्ट्रिंग है जैसे यह स्ट्रिंग है ठीक है और माल लो यह स्ट्रिंग कुछ इस तरीके से जैसे यह वाल है माल लो यह दिवार है ठीक है तो यह वाल है और एक स्ट्रिंग है और सच दाट मैंने इसे यह मास एम है तो इसका वेट क्या होगा वर्टिकली downwards मैंने इसे पकड़ा हुआ है इस तरीके से by applying a force of 10 newton question में गिवन है पकड़ा हुआ है और यह equilibrium में है और यह equilibrium में है making an angle of क्या theta with vertical तो हम question में ऐसे करते थे किसके अंदर components draw करते थे किसके tension के हम यह मानते थे कि इस string में क्या है tension tension किसमें होती है इसे pairs में होती है तो theta इसमें t tension है तो by vertically opposite angle यह भी क्या हो जाएगा theta यह भी clear है आतक तो इस tension के दो components लिया करते थे t cos theta और एक लिया करते थे t sin theta और यह mass अगर equilibrium में है तो t cos theta किसको equate किया करते थे mg और t sin theta किसको equate करता था 10 को यानि कि horizontal की forces को भी net force 0 वर्टिकल भी net force 0 तो वो करने के लिए उपर की force is equal to नीचे की force left की force equal to right की force तो क्या है point clear है यह same rule charges के अंदर भी लगाया जाता है कैसे लगाया जाता है यह देखो question है Q and Q दो charges है Q and Q दो charges है 10 micro coulum का charge है Threads है, यह Threads है दो charges है यह दो charges है यह दो charges is in those threads के नीचे लटके हुए लटका हुए है लटका हुए है similar charge है तो obviously यह टिक है तो है नी अख़े रहेंगे नी तो Q and को दूसर को क्या दूसर क्या करेगा? यह रिपेल करता है और इस situation ऐसी हो जाती है कि अंगल क्या बनता है यह आपर वर्टिकल के साथ 60 और system equilibrium आता है रेस्ट पर जाता है given system रेस्ट पर जाता है कितने अंगल पर रेस्ट पर आ गया? making an angle of 60 फिक हो गया? तो 60 पर रेस्ट पर आ गया तो length आपको string की 1 meter given है और आपको क्या निकालने tension in this thread निकालने क्या होगी तो तो तेंशन निकालने थ्रेड में क्या होगी? अब system किसमे? equilibrium में equilibrium के अंदर net force क्या होती है किसी भी particle पर जीरो net force के लिए क्या draw करनी पड़ेगी इसके उपर? तो कौन कौन सी forces है पर यह decide कर लो फिर आगे question solve करेंगे तो कौन कौन सी forces है तो आप check करें इसमें पहली चीज टोटल एंगल कितना था? 60 आदा आदा कितना हो गया? 30 तो अगर यह 30 तो यह भी कितना? 30 प्रिंग में क्या जाएगी? टेंशन क्या होगी? 30 T cos 30 T sin 30 clear है यह तक? weight कितना है? mg और इस Q charge में इस Q charge को क्या किया? repel तो किस से repel किया? electrostatic force of repulsion तो यह वो force है repulsion की अब यह क्योंकि point charge है इन में distance क्या है वो लेना पड़ेगा वो कैसे आएगा? आपको तो यह 1 meter given है यह 30 degree given एक काम करो यह right angle triangle लो इस right angle triangle में sin of 30 क्या होगा? x divided by 1 sin of 30 is equal to x divided by 1 तो x क्या हैगा? sin of 30 अगर यह x है तो यह भी कितना है? x तो दो charges में total distance कितना है? r, r क्या होगा? 2x तो r की value can be calculated तो r की value यहाँ पर क्या होगी? 2 into sin of 30 तो क्या यह point clear है? तो 2 into sin of 30 आपके पास क्या हैगी? force आएगी को doubt इसमे? point समय में आ रहा है आतर अब इस case में अब इस case में क्योंकि यह equilibrium में given है दोनों particle equilibrium में है तो कोई भी एक particle लोग t cos 30 किसके equal है? mg पहली equation and t sin 30 किसके equal है? electrostatic force of repulsion जो क्या होगी? q into q by r का square और r हम निकाल चुके हैं इसमे 2 into sin of 30 तो point क्लियर है आपकर तो इसके अंदर आप यह equation लिखें इनने डिवाइड करें यह जो भी निकालना इस पर डिवाइड करना तो इसमें इनने इसी solve करें और t की value can be calculated कैसे करेंगे आप खुद देखना एक बार equations बनानी आ रही है सबको कैसी equation बनी तो string की जब भी problem आईगी पेपर में तो tension लेनी है और tension की दो components लेने है clear है यह तक points को सुम्हा रहा है की कैसे करना इसमें कि अरफ बीकादे नहीं नहीं खार ले कि अलनने धुल भी यह यह कि यह कि आप करेंदि झाल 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 निक्स्त sixth question कितने लोगों इसमें doubt है question आते हैं से मैं बता रहा हूँ आपको तो इस question में equal charges capital Q capital Q capital Q capital Q A length है magnitude of force on charge भी तो इसके उपर net force निकालनी है तो क्या rule है इसमें rule यह है कि यह जो capital Q है इस capital Q को क्या करेगा repel यह capital Q capital Q को क्या करेगा repel यह capital Q भी इस capital Q को क्या करेगा repel तो जब इसकी बारी आएगी तो force क्या होगी 1 by 4 by epsilon not q q by a square जब इसकी और इसकी बात होगी तो 1 by 4 by epsilon not q q by a square लेकिन जब इसकी बात होगी तो 1 by 4 by epsilon of q, q by root 2a का square, क्योंकि डागनल की लेंथ root 2a होती है, ठीक है हाँ तक, तो डागनल की जो लेंथ है, वो root 2a है, clear है, तो तीन फोर्सी आ गई, नेट फोर्स क्या होगी, ये दो वेक्टर्स आपस में 90 डिगरी पे हैं, तो रिजल्टेंट इस तरफ ही जाएगा, तो तो जो रिजल्टेंट आएगा वो F3 की डाइक्शन में, तो नेट फोर्स क्या होगी, जो भी रिजल्टेंट इस प्लस F3, तो मेरे कहाँ से ये point clear है, तो ये मैंने draw किया, resultant under root of F1 square plus F2 square हाएगा, जो F3 की स्राज आएगा, तो net force क्या होगी, F3 plus under root of F1 square plus F2 square, आपको F1 पत करेंगारर आपके सांवाद को स्կे कहें तो point clear है, method सहला एंज सोंसे है कमाररर क्या है, तो point clear है तो आप तो फिर भी चलो, दो भड़ासो फड़ा-फड़ा धोगय होगया मैंने कर सकता है तो 0.1 में आ रहे है तो एक-टेब करके म्दधभी आता है गलती होगना चांस भी कम रहता है यह प्टिंण और धेक क्योंद नहीं exactement नहीं online देखो इस question में आपको चार चार्जेस गिवन है 4 चार्जेस गिवन है minus q, minus q, minus q, minus q और small q सेंटर पे है and वो क्या कह रहा है if this system is in equilibrium then value of small q will be equal to what तो आपको question में कुछ इस तरीके सी गिवन है देखो आपको question में कुछ ऐसा गिवन है यह देखो ठीक, such that यह कितना चार्ज है, minus छोटा q, बड़ा q बड़ा q, minus q, minus q, minus q and minus q और यह कितना है, small q तो question यह है कि यह arrangement गिवन है और system isn't equilibrium अब system, कई बार तो गिवन होता है, यह charge equilibrium में है यह charge equilibrium, बड़ा है system equilibrium है यानि कि कोई मर्जी charge ले लो, सब equilibrium में है कोई मर्जी ले लो, यह ले लो, यह ले लो, यह, यह कुछ भी ले, एक ले लो repel, क्या step clear है, और कितनी force से करेगी, 1 by 4 pi epsilon, magnitude only प्लीज, q into q divided by a square clear है आतर, माल लो, इस force का नाम है f1, ठीक है, उसी तरीके से, यह minus q भी, इस minus q को क्या करेगा, उपर की तरफ, repel, माल लो, यह force है f2, जिसका magnitude तो सेम ही रहेगा, 1 by 4 pi epsilon not, q into q divided by a square, right और यह minus q, इस minus q को, देखो कोई कहेगा, यह minus q इसे attract करेगा, इस पर पूछ कोण रहे है, मैं तो equilibrium किसका बना रहा हूं, उसका, तो सारे vector किस पर उस पर, तो अब यह दो charges भी से, रिपली attract करेंगे, तो minus q, इस minus q को क्या करेगा, repel, f3, 1 by 4 pi epsilon not, q, q by root 2 a का whole square, और last, यह plus q, इस minus q को क्या करेगा, attract, f4, 1 by 4 pi epsilon not, q into magnitude divided by a by root 2 का whole square, क्योंकि diagonal क्या है, a by root 2, जो half diagonal होता है, वो a by root 2 होता है, full diagonal root 2 होता है, तो point clear है यहां तक, कुल मिला के कितनी forces है, 4, 3 तो यहरी, 4 यहरी, net force का है, 0, तो इक काम करते हैं, यह दोनों आपस में 90 degree पे हैं, कौन-कौन, f1 and f2, तो f1, f2 का resultant कहां पर आएगा, इस तरफ आएगा, f1 square plus f2 square, और f3 भी exactly इसी तरफ है, तो net resultant f1, f2 का इस तरफ, f3 भी इस तरफ, और एक force इनके opposite है, और वो क्या है, f4, जबना, f4 इदर है, अगर आप चाहते हो, कि net force क्या हो जाए, 0, तो f4 must be equal to f3, f3 plus under root of f1 square plus f2 square, तो point clear है यह तक, तो इन्हें equate करेंगे, f1, f2, f3, f4 की values को put करेंगे, फिर अपना मैच सदाएँगे, और फिर आपसर निकालेंगे, पर method समझ में आ रहा है, ठीक है, तो इसको मैंने किया भी हुआ है वैसे, अगर आपने यहां से नहीं देखना, तो यहां से देख सकते हो, यह रहा, यह रहा, यह रहा, तो मैंने f3 लिया, f1, f2 लिया, इसने double dash के लिए, कोई फरक नहीं है, तो सारी values को यहां पर put किया गया, जैसे f dash है, यह f है, यह f है, तो इन दोनों का resultant under root of f square plus f square, जो f dash के साथ है, और किसको equate करेगा f, double dash, सारी values को मैंने खुद फुट किया है, मैंने खुद सौल किया, और मेरा तो answer आ गया, I hope आप लोगो आप यहां जाएगा answer, calculation आपको करने पड़ेगे, उसका क्या ही तर सकते है, method clear है, method wise कोई doubt इसमे, समझ में आ रहा है यहां तक? Online आपको clear है? Yes sir. Yes sir. Okay. Okay. ठीक. यह question हमने कर लिया, इस question की बात करते हैं, इस question की बात करते हैं, यह question हर बुक में आपको मिली जाएका बिलून वला question, मिली जाता है, ऐसे ना कुस्टेंडर्स ही problem है, आए ना आए मुझे पता नहीं, हर किताब में जुरो प्रिंटेड होती है, करवा दो, तो बच्छे कहता है यार कैसा question है, ना करवा हो तो डूट की फों में आयता है, यह question था, कर लो, क्या फरक है यार, भुक तो सारी कबर करनी है, वाई लाई, क्या फरक है, यह भी कर लेते हैं, हीलियम बैलून के question, प्लस वन के अंदर भी कभी या जाते है, हीलियम बैलून, हीलियम के क्या हल की कैसा है, मार्किट में जाओ, हीलियम बैलून का वुक बारालो उड़ता जाता है, कैसे उड़ता है भई, अप थरस्ट से, क्या होता है, बिल्कुल भई प्रिंसिपल है, जो बॉल का प्रिंसिपल है, प्लस्टिक की बॉल को किसी भी स्विंग पूल के नीचे ले जाओ, उसको छोड़ दो उपर जाती जाएगी, ठीक है, क्यों, क्योंकि पानी क्या लगाएगा उसके उपर, अप थरस्ट, वेट कम है, अप थरस्ट जाएगा, वो उपर उड़ती जाएगी, उपर जाती जाएगी, हीलियम बैलून का भी सेम प्रिंसिपल है, हलकी गैस है, एर जादा टेंस है, तो क्या लगाएगी एर, अप थरस्ट, तो अप थरस्ट जादा हो जाएगा, वेट उसका कम होगा, तो गुबार कहाँ जाएगा, उपर जाएगा, तो यही प्रिंसिपल है, तो हीलियम गैस जहां पर आ जाएगी, बैलून उपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो बाई डिफॉल्ट इसमें गिवन नहीं होता, कि अप थरस्ट लो, लोग कुछते हैं, एर का अप थरस्ट पानी का तो सुना था, एर का कहां से आ गया, हीलियम बैलून के कोश्चन में, अप थरस्ट ही बैलून को ऊपर लेके जाता है, ठीक यहां सब क्लिर है तो यह बैलून ऊपर जा रहा था आगे देखो, अब इसमें एक मास को नीचे बांगा बांदिया बैलून के नीचे मास बांदिया और यह भी फलोट कर रहा हैं ना उनिचे कर रहा है ना उपर पर उड़ रहा है तो यानि की पूरा system किसमे है इन? equilibrium है आपने चीर माँट की पूरा chapter ही किसमे उपर है? equilibrium सारे question में चार्ज को move तो होने देता ही नहीं है क्योंकि electro static है move 1 में ही किया था SHM और उसी में देखो किया खतरनागसी एक्वेशन बनी स्टार्ट हो गई थी, शुकर है मूव नी कर रहा भी, अपर ठीक चल रहा है, रेस्ट भी पड़े है, इकुलिब्रियम से है, तो मूव करने में जादा प्रॉब्लम है, मूव करने में कानेमेटिक्स भी आएगा, मोशन सब कुछ आजाएगा, और मूव करेगा, मूव करेगा, मूव करेगा मैगनेटिक अफेक्ट में, उसमें मूव ही करता रहता है, उसमें स्टाटिक ही नहीं होता, और बहुत इंट्रस्टिंग है, तो कहने का मतलब कि हर क्वेश्चन का एंड एकुलिब्रियम है, और एकुल फ्रेबलम किया है? फॉर्स्टोख करना जिस्थी फोर्सेज का डायरम सही बन गया उसका अंसर भी आ जायेगा तो मुझे तो ऐसा लग रहे हम प्लसटु नहीं है हम एक फोर्स का चेप्टर करे है एक वेक्टर का करने है और एक रिकलिप्रम कर रहे है बस कूलम लो क्या है? कूलम लो तो बिचारा अभी शुरुई हुआ था फर्स लेक्ट्वर में बस्ट ये कूलम लो है उसकी बार तो कूलम लो यू भी नहीं हुआ कूलम लो पर ऐसी चल रहा है यह तो फोर्स की प्रैक्टिस ज़ादा हो रही है ऐसी हो रहा है ना? तो इलेक्ट्रिक फील्ड करेंगे, फ्लक्स करेंगे, फिर ये साथ चेंज हो जाएगा और फिर प्योर प्लस टू के उपर काम चलेगा, उसमें इतना मुश्किल नहीं है, वो इंटरस्टिंग, उसकी कैल्कुलेशन जादा नहीं है, इसकी कैल्कुलेशन वेक्टरवाई अक्रवी प्लस, फिसमें दो बैलून, मांस है, एकुलिबरियम हैं और फिरके क्या-क्या इससे करेंगी, पहली फोर्स पहली फोर्स, यसमे ऐसके डोरप करेंगी, वह क्या है, अप्थ्रस्ट, औनों बैलून, नहीं क्या काम करेगा, अप्थ्रस्ट, स्ट्रिंग जहां जब टेडी होती है, टाइट हो जाएगी, तो इसमें क्या हैगी, वैसे मास्क लगा हुआ, टाइट होगी होगी, तो क्या जाएगी इसमें, टेंशन, टेंटी, टेंटी, ये वी क्लियर है, इसका, जो है, ये चार्ज क्यू है, चार्ज क्यू है, तो क्यू चार्ज क्यू को क् forces clear है यहां तक ठीक अब लगानी कैसे है इसको देख लेते हैं लगाने के लिए यह tension है अगर मैं इसका free body diagram की बात करूँ तो इसके free body diagram में U और यह T यह T तो यहां अट कर रही है न तो यह T इस पे कौन-कौन सी forces अट कर रही है इस पे एक force अट कर रही है यू यू एक क्याट कर रही है T एक क्याट कर रहे है Fc यह तीन forces है तो इस T के component दो कर लो यह थीट है तो यह भी थीट है alternate angle से T का पहला component क्या होगा T cos theta और यह क्या होगा T sin theta और अगर यह equilibrium है तो force Fc is equal to T sin theta and U is equal to T cos theta अगर यह equilibrium में है तो इसकी upward force is equal to downward force, left force is equal to right force आएगा आएगा जब आप यह लगाएंगे अगला अगली राइन तो सुनो आपका answer नहीं आएगा ठीक मतलब यह मैं गलत नहीं लेकिन यह नहीं कि गलत बोल रहा हूं यह तो लगेंगे equations पर फिर भी answer नहीं आएगा इसका objective portion ही है वो वेट के साथ answer दे रहा है और मैंने इसमें अभी तक वेट को consider किया नहीं है अब एक और equation बनाऊंगा जब वेट आजाएगा point clear रहा है तक करे start तो इसके अंदर देखो तो एक equation मैंने क्या बताई मैंने आपको एक equation मनाई अब एक और equation मनाते हैं यह पूरा system equilibrium में है अभ्यान सही है important है आपने एक बैलून का free body diagram तो यूज कर लिया कोई दिकत नहीं एक complete diagram के अंगर देखें complete diagram को देखें तो आप इसको दो मिनट भूल जाओ कुछ नहीं आए इस पे मेजरली तीन forces चार forces एड़ करती है रादर पहली यू अप thrust एड़ कर रहे है electrostatic force एड़ कर रहे है tensions एड़ कर रहे है और weight mg एड़ कर रहे है अगर components को दो मिनट छोड़ दें तो मेजरली इसमें कौन-कौन सी forces एड़ कर रहे है यू, T, mg और electrostatic force पूरा system भी equilibrium में है दोनों balloons और mass सब equilibrium में rest पे है तो अगर rest पे है तो total upward force बोलो पूर सिस्टम के कितनी है यू प्लस यू तो यू, total force upward बोलो तो यू, total downward force बोलो कितनी, mg और और कुछ भी नहीं, आप कोगे T 100 cos theta, भी T cos theta कैसे, इसके component द्रोई नहीं किये, इसमें एक का component है, अगर इसका द्रोई करोगे तो T cos theta, T cos theta आपस में, चैंसल, तो T and T तो वैसी equal and opposite forces है, जब आपर whole काम करे तो T and T आपस में क्या तर जाएंगी, चैंसल, तो total upward force कितनी है 2U, total downward force कितनी है सिरफ mg, right की total force कितनी है Fc, left की total force कितनी है Fc, तो equilibrium में तो पहली ही बना हुआ, x-axis में है, तो ऊपर की force कितनी है 2U, नीचे की force कितनी है, mg, तो एक और equation तियार हो गई, तो आप कहलते, वेट कहा उसमें U replace होगा, किस के साथ, mg by 2 के साथ, अब answer आपका mg की form में आएगा, ये देखो, ये ही किया होगा, इसमें exactly, एक equation completely लिए है इसमें, 2U to mg, एक equation तो पूली complete, तो एक equation ये रही, एक free body diagram से equation लिए होई है, मैं डागरम साथ साथ दिखा दू, ने को confusion होगा है, okay, ये देख इसमें देखो, तो अगर मैं डागरम की साथ काम करूँ, तो 2U is equal to mg, first equation, दूसरी, U is equal to t cos theta, U is equal to t cos theta, दूसरी equation, तो इस U को put कर दो यहाँ पर, उपर, t cos theta, तो क्या बनेगा, 2 into t cos theta is equal to mg, ये लो, एक और equation, free body diagram से Fc के equal है, t sin theta, तो Fc is equal to t sin theta, और Fc is equal to t sin theta में, ये next equation, एक ये equation, एक ये equation, इन दोनों पर डिवाइड कर लो, तो this equation, बाइड दिवाइड कर लो, तो this equation, तो T से T क्या हो जाएगा, चैंसल, तो ये मैंने आपर इसे डिवाइड कर लिया, ये रखो, ये रखो, ये रख इसे डिवाइड कर लिया, मैंने गल्ती की इसमेना 2 रह गया मुझसे कहीं, मेरी काल्कुलेशन गलत है इसमे, जब मैं डिवाइड कर रहा था न, इकोईशन में 3 & 4, इसमे 2 आ रहा है, इसमें 2 नहीं आ रहा न, इसमें 2 नहीं तो this by this करेंगे, तो 2 भी चलेगा, मैं आपर 2 2 मिस कर गया, तो यहां पर correction है, यहां पर 2 आएगा यहां पर, तो आपके answer में 2 आएगा, तो option में 2 की form में answer गएगा, मेरा 2 की form में नहीं आ रहा, मैं 2 को मिस कर गया, पर आपको सुम्मी आ गया यहां तक, डिवाइड किया, 10 थीटा आ गया, 10 थीटा को k लिख सकने है, तो k आपके लिखेंगे, तो 10 थीटा आएगा, q एक तरफ, भाकी टर्म एक तरफ, क्योंकि आपको कुश्य में क्यों निकालना है, तो q की value can be calculated, आपकी option में 2 भी आ रहा होगा, क्योंकि मैंने 2 में स्किया, तो यहां पर 2 की form में answer आए, आपको equations clear है, कैसे equilibrium की question में नहीं? t cos theta, t and t equal and opposite pair में है, जब complete diagram लिया जा रहा है, तो t and t cancel कर जाएंगी, complete diagram में, पूरे में, t and t cancel, pair में, free body diagram में, cancel नहीं करेगी, जब whole diagram होगा, तो t and t equal and opposite pair में cancel करेगी, इसलिए, तो point clear है यहां तक, ठीक है, तो यह हर book में given ही होता है question, online वालों हो clear है? yes sir किरें साइमल्टीन सॉल करके देख लो ना, बलो, क corsaut किरें साइमल्टीन किरें सेंपलाह 일반iste में above साइम LPP आूल किरें सेंपलर के यह है? किरें दोותवेश में यहांगी ईन्म दो यह है? झाल झाल आग यह बिनाफ थास मुझे नहीं आपका कैसा है या पर गुपळा उड़े का से किलीपर में अपवड व जोड़ दाउनवर्ब सोर्स में घाउनवर्स थो पता है पता है बता है तो ऐसी लग गया हुच छस्टहिक है यह को है कि बोलो तो हमें कैसे बता है तीन मार गर लो इ जब इबदाए डिवाइड करना है ठाकेस इवेड इवेड़ु अप्रेटिस है यह को जिसने प्रेस कर रखीया थे अपता लग रखीया अपको आपको अपने पता लग जाता थे फिलेक्स में ऐसा अज निंच अगो फिलेक्स में तो अपने प्रावल्मी मोथ है हर तीसरा तुमेट तुम दिवाइट दिवाट गरो तुमेस निए हम छे मरुडिये कर लो हम राफ रहे भास मात आश्पिंट है इसलिए यह सान कोश्चन है कितने लोगों को इसका आंसर मिल गया कितने हो डाउट है देखो इसको mathematically एक बार करना चाहिए मुझे पता नहीं आपने इसको कैसे किया एक बार एक बार डिसकस करते हैं इसे देखो दिर ध्यान आगे देखो इसको में आपको फुटिंग्स्कर दऺ गने ऑपको आपको विए दो स्टिंग्स्कर साथ दो मास्सिस्कर्क नाँ इनके ओपर चार्ज गवए यह और उपर शीधी ती पर क्योंकि उपर उपरे पास चार्ज था रिप़्शन ही तेड़ी हो गई और टेड़ी हो गई और टेड़ी होके किस में आगी इन इकली पर हम ओने कौन सा या क्वेशन देना है कि वो उड़ती जा रही है इकली पर हम टिक गई यहाँ पर कितने अंगल पर थीटा 1 थीटा 2 क्लियर है अब क्वेश्चन के अंदर वो यह कह रहा है कि यहाँ पर रुक गई इनका जो होरिजॉंटल लेवल है वो सेम है एक ने अंगल थीटा 1 बनाया एक ने थीटा 2 बनाया एक ही लेंद L1 है एक ही L2 है मास M1 M2 चार्ज Q1 Q2 तो वो यह कह रहा है कि अगर मैं चाहता हूं कि इनके बीच में यह एंगल बराबर हो थीटा 1 थीटा 2 बराबर हो तो बताओ कौन सा उप्षिन इसमें से सही मैच करेगा कि चार्ज भी इन दोनों के एकोल हो चार्ज इन दोनों के एकोल हो तो एंगल बराबर आएगा या फिर मास बराबर हो आटेक्ष एलेंद में दोगल, आटेक्ष रिजक्ष रापर बाइड रायगा या रेश्यो पर अवित पता मैं मेरर को कंफुजय इसमे ओरही थी कि चार्ज बापर कर दू ताकि झाल एंप एंप पोर्सबर्सेज और पर चार्ज बापर कर गा क्या Q1 ने Q2 को F-force लगाई तो Q2 ने Q1 के ओपर F-force लगाई है F-value विल रिमेन सेम तुम अनिकोल होगे तो भी फोर्स सेम है चार्ज इकोल करके भी क्या करूंगा लेंथ ऊपर नीचे कर दूँ एक चोटा कर दूँ बड़ा कर दूँ ने इस समय में नहीं आ रहा मैंने इसमें क्या किया इसको थोड़ा सा अगर इस तरीके से बड़ा करें तो tension draw की as usual string में tension T है अगर ये थीटा माने तो ये भी थीटा माने tension का पहला component T cos थीटा माने ये वाला component T sin थीटा माने ये step clear है फिर मुझे ये पता है ये वाला charge इसे क्या करेगा of repulsion और रेस्ट पर आई जाना है इसने तो रेस्ट पे आने का मतलब T cos थीटा किसको बैलंस करेगा M1 जी और T sin थीटा किसे बैलंस करेगा F1 तो याद हो गया होगा T cos थीटा T sin थीटा left left right right बात कतम ठेक हो गया था तो मैंने भी exactly ये ही किया ये लो T cos थीटा is equal to Mg and T sin थीटा is equal to Fc तो ये step clear है equation number 1 and 2 right अगर हम इने divide कर दे equation number 2 and 1 को तो आपके बास ये equation आगी ये step clear है रादर मुझे यहाँ पर यहाँ पर लिखना चाहिए M1 क्योंकि ये particle number M1 की बात हो रही है clear है यहाँ तक ये equation आ गई tan of theta 2 is equal to electrostatic force तो सेम ही रहेगी divided by M2 G तो ये पहली equation है ये दूसरी equation है अगर मैं चाहता हूं कि theta 1 theta 2 के equal हो जाए ये तो पहली बराबर है G पहली बराबर है तो फिर किसको बराबर होना पड़ेगा M1 is equal to M2 put out इसमें तो M1 M2 के equal होगा तो अपने आप अंगल भी क्या हो जाहेंगे equal to answer क्या माँ करेंगे M1 is equal to M2 जो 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 क्यों किया चाहर बदाओ क्यों किया चाहर बदाओ चाहर गर के क्या तरना है F ये पराबर रहेगा तोनों में इसके उपर इसके उपर लगाई एफ़ी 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 इकुल एन ओपोसेट एफ़ी एफ़ी तू थोड़ना लगेगी एफ़ी एफ़ी लगेगी क्यू वन क्यू टू वाई रस्क्वेर लेंथ वैसे मिर को कभी कभी लगता है लेंथ होना चाहिए पता लागे एक तो दस मीटर ले ली एक दो मीटर ले ली तो बराबर कैसे होएंगे मेर को ऐसा लगे पर उसने क्योंकि कहा कि उनका होर्जॉंटल लेवल सेम है लेंथ वे पता लागे लेघा को किवेग सेमी है तो मैउसरॉंटल लेयूंटल फोर्स ए की लाइन में वै लें जोड़िया फ्श सेंवेर बहुत वाट रिवट बच लीह दो बनेगी नी पॉइंट क्लियर है यहां तक, तॉलने मालों क्लियर है, कैसे माँ करना है इसमें? यह सर्थ, ठीक, यह अब बोड़ा है, वो तो सेक्टर सर्कल में करते हैं, सर्कल तुना बना है इसमें, यह तो स्ट्रेंग स्ट्रेइट है तो, क्वेश्चन नमबर 11, कितने लोगों को इसमें डाउट है, यह आपको हर किताब में मिलने ही माला है वैसे, डाउट है, देखो इस क्वेश्चन को, कितने लोगों से हो गया है, हो भी गया, अच्छा, ठीक है, देखो सारा पॉइंट चार्जिस पर चल रहा है, वैसे आपको बता दूँ कि एलेक्रोस्टाटिक फोर्स पे मैंने जादा टाइम लगा जाए है, जबकि एलेक्रोस्टाटिक फोर्स छोटा चैप्टर है, और अभी तो पलस्टो भी चलनी है भी शुरू हो इसम पता जेता हूं, अपको जो बी चैप्टर अलेक्टरिक फील्ड है, बिलक तो एक्साइज जो एफट यहां लग रहे है, उतना ही कम एफट बी चैप्टर में लगेगा, तो इसलिए हम एपे लगाए हैं, हम जल्दी बी कया अभी, तो एपे लगाएंगे, बी अपने अप्तियार हो जाएगा, बी की प्राटिस करेंगे, फिर C करेंगे, A, B, C और D, यह चार चैप्टर हैं, बस यह चार पांच चैप्टर जो इनिशल है ना, यह अगर आपने ठीकतरा कर लिए, फिर आपका प्लस टू कोई बीट नहीं कर पाएगा, फिर एक्दम सही चलेगा, तो इसलिए मैं बोल काँँ कि इसके उपनिंग प्लस टू की बहुत इंप्लस का, पर लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर वॉल्यूम बहुत ज़ादा इंप्रोटेंट है, वॉल्यूम टू एस कंपर टू वॉल्यूम बहुत असान है, काफी एज़ी है, बहुत स्मूथ है, केमिस्ट्री बेस्ट है, अटम, नुक्लियर, रेडियो अक्टिविटी उसमें एफट कम है, क्योंकि आप लोगों को अल्रड़ी केमिस्ट्री अती होगी, उस टाम, केमिस्ट्री के टीचर भी प्रेपेर कर देंगे, तो इतना फरक नहीं पड़ेगा, पर यह एलेक्ट्रोस्ट्राट सो बहुत में है, इसको बहुत अच्छे सी करना है, ठीक, प् क्योंकि प्लस्ट्र चल भी नहीं रही न, वेक्टर तो चल रहे है, अब जैसे एक प्लस्वन के अंदर कॉंसेप्ट यूज होता है, मैं पर बता दूं, फिर प्रॉब्लम तो दो मिनट की है, प्लस्वन में ये कॉंसेप्ट यूज होता है, कि अगर मान लो, कोई भी होई है, इस सर्कल के अंदर, तो नॉर्मल रेक्शन पर पेंडिकलो तुदी सर्फिस, अगर कोई बॉडी यहां पर पड़ी होई है, तो नॉर्मल रेक्शन पर पेंडिकलो तुदी सर्फिस, अगर कोई बॉडी यहां पर पड़ी होई है, पर पेंडिकलो तुदी सर्फिस यहाँ पर पड़ी हुई है पर पेंटली की सर्फेस आपको मालूम है सर्कल के अंदर जहां मरची बॉड़ी पड़ी हो या स्वेर के अंदर तो पास कहां से करेंगा नॉर्मल रेक्शन हमेशा उसके सेंटर से तो अप्टेक्स में भी करते हैं कि दो चारजेज हैं यह दो बॉल्स नहीं दो बॉल्स इनिशिले कथी पड़ी थि स्पछिपरिकल ग्ल्स के अंदर कथी पड़ी थी क्यू अंदर क्यू and q-near अब q-near car. एएक दूसरे को क्या करए गा तरी रुकु जाएगी, किसमें आगी इन दो फिर रिख निकालो, क्या होगा क्वेश्चन तो फिर भई आ गया एक्रिब्रम में लेफ्ट की फोर्स एकल टू राइट की फोर्स, उपर की फोर्स उपर की फोर्स इकल टू नीचे की फोर्स तो सबसे पहले क्या draw करनी है force तो force draw कर ले पहली force पहली force इसके अंदर ये अगर Q charge है ये अगर Q charge है तो Q Q को क्या करेगा अपने से दूर repel electrostatic force ये भी से क्या करेगा repel electrostatic force normal reaction कहां से pass करेगा इस sphere के center से radius इसमे आर लिने को कहा गया है इसमे तो normal reaction आर या जो भी N है इसमे अगर ये आ रहे है ये आ रहे है और question में गिवन है दो बॉल्स के बीच में distance भी आ रहे है तो इसका मतलब ये एकुलेटर ट्राइंगल है इसमें के बीच में कितना है 60 तो अगर ये 60 है तो N के दो components है N sin 60 और N cos 60 तो मतलब कि इंस्टेड आफ ड्राइंग टेंशन जिसे टेंशन के components है इस केस में normal reaction के components है तो प्लस में बात बार करते थे तो अब ये equilibrium में बाल और अगर ये equilibrium में है तो electrostatic force is equal to क्या N cos 60 और mg is equal to क्या N sin 60 तो ऊपर की force is equal to निचे की force left की force is equal to right क्यों बहुँआ कोशन सौल में काम इसे force draw करने का और कुछ काम ही नहीं है ये देखो तो N sin 60 is equal to Mg N sin 60 is equal to Mg तो यहासे N की value Mg by sin 60 और N cos 60 is equal to Fc N cos 60 Fc का मतलब 1 by 4 by Fc not qq by R square तो इस N को यहासे यहां से यहां पुट करके answer can be calculate answer तो चलो पर निकाली लोगे जो निकालने पर method clear साथ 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 मुलो weight का component इसे यहां पर वेट का component तो बड़े क्ली डाउन बड़े का component कैसे मन सकता है कैसे कैसे टेडर है यह ऊपर अचा Mg के साथ क्या है हाँ हाँ कर सकते हो कर सकते हो कर सकते हो कर सकते हो ठीक है यहां तक तो आपको method clear है method clear है यह कैसे करने को doubt इसमे ठीक है यह question कितने को doubt है doubt है इसी इमाजिनेशन तोड़ी मुश्किल जाती है शुरु शुरु में बाद में ठीक हो जाएगा एसे question और आएंगे तो ठीक हो जाएगा देखो online वलों को clear है यह sir doubt है ठीक है doubt है देखो इस question में यह कहा गया है A B C तीन charges है Q Q Q तीन corners पे पड़े हुए है side A how many minimum charges should be placed on the circle of radius A with centre At A अव mo ड्रिक्स की एससे प्रोब्लम नाएग फिरिक्स इसा फ्रच की इससे बडी प्रोबरम समझ्यन चीज़ना की प्रोबरम क्या है क्योंकि question सेग लिए और की तो झमाञाना टो सबकूमाना की प्रषन प्रफिर माइटन कर Mाजम करते की question सहीं की सभी तो बहुत सारी चीजी कठी चलती है इसमें तो प्रैक्टिस रिखीक होती है तो पहले कॉष्चन समझते हैं कॉष्चन यह कि मेरे को वो कह रहे है कि तीन चार्ज गिवन ए अबीसी पे तो तीन चार्ज अबीसी पे गिवन है मेरे को इसमें तीन चार्ज गिवन है अबीसी में जैसे में ने बताया यह लो कितने कितने चार्ज इसमें बताना जला प्लीज क्यू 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 है ना क्यू क्यू एंड क्यू और यह वर्टेक्स ए है राइट वो यह कह रहे है इस क्वेश्चिन में कि मैं एक वो सेंटर मानते हुए एक सर्कल ड्रो करता हूं चलो ठीक है एक वो सेंटर मानते हुए मैं एक सर्कल ड्रो करता हूं यह मैंने एक सर्कल ड्रो करतीया एक वो सेंटर मांगते हुए, वो कह रहे है, इस सर्कल के सर्कम्फ्रेंस पे बताओ मैं कितने चार्जिज रखूँ, कितने, एक, दो, तीन, ताकि ए के ऊपर नेट फोर्स वन बाइ फोर पाइ एपसाले नौट, क्यू स्क्वेर बाइ इस स्क्वेर आए, एस दी रेडियस ऑफ सर्कल, यह अंसर आए, मतला बुग कह रहा है कि ए, उपको सेंटर मानते हुए, सर्कल ड्रॉ करो, सर्कल के ऊपर चार्जिज रखो, सच दाट, एक ऊपर यही फोर्स आनी चाहिए, और एक सेंटर के लोग ही आनी चाहिए, यह अंसर आना चाहिए, अब मुझे एक चीद पता है, यह चार्ज इस चार्ज को रिपल करेगी इदर, तो मेरा अंसर यहां पर तो आनी पाएगा, इसकी वज़े से तो एक काम करते है, एक चार्ज आप इसके सर्कंफेंस पे, सर्कल के सर्कंफेंस पे, यहां रखो, ताकि यह चार्ज इस चार्ज को क्या करें, रिपल, और यह चार्ज भी क्या करें, रिपल, ताकि इसका अफेक्ट क्या हो जाए, चैंसल, चलो काम खतम हो गया, ठीक हो गया, अब यह चार्ज भी इसे क्या करेंगा, रिपल, अब इसा करने से प्रब्लम हो गई, क्या, net force क्या गई? 0, इसने उसको cancel गया, इसने उसको cancel गया, इसने उसको cancel गया, कुछ भी नहीं, एक काम करो, आपको force यह चाहिए न, तो आप एग्जाक्ली यहाँ पर चार्ज लखो Q, Q चार्ज अब यहां रखोगे, तो यह चार्ज Q को रपेल करें कि प्यंसर और थे प्यार י्कुमर्स で एंसर आगया अन्सर यह तो चाहिए था तो इस ना मतलब इसके affect को cancel करवा ज़क्लों इसको cancel करवाया और इसने अपना आंसर दे दिया तो कुल मिला के आपने कितने चार्जीद रखे एक दो और तीन चार्जीद आंसर इसका पॉएट समझ में आ रहे है कि मेरको मेरा आंसर इस तरफ ही चाहिए था अब एक स्टूडेंट इस बैज में कह रहा था गोदा कि अगर ऐसा ना अगे बन होता कि इस तरफ ही आंसर चाहिए कोई डाक्शन ना गिवन होती फिर क्या अंसर होता one charge ऐसा क्यों? क्योंकि अगर मालो ये इसमें ना given होता कि मेरे को force x में ही चाहिए तो x में करने के लिए इनकी effect मुझे cancel करने पड़े और एक और charge place करना पड़ा पर अगर ऐसा कुछ ना होता तो फिर मैं एक charge की force को cancel करवा देता दूसरे ने answer तो one charge ये answer होता ये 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 चार्ज इस चार्ज को यह रिपल नहीं करेगा तभी x-axis में answer आएगा जब इसकी straight line में होगा एक ही line में होगा क्योंकि net answer x नहीं चाहिए उसे along x-axis हमारी cancel कैसे हो रही है? हमारी cancel कैसे हो रही है बाकियों की cancel करके x में ली आएगा हाँ, ऐसे है method समझ में आ रहा है सबको point clear है आथा कि कैसे है फिर answer नहीं आएगा अगर लोगे तो कोई नहीं कोई component बची जाएगा आएगा ये answer करके देख लेना आना होता वैसी पता लजाता आगा answer नहीं आएगा सके अएगा icon देख क्या आएग conserve झाएगा जाएगा कुछ नी इसके अंदर भी अंगल थोड़े से ध्यान से और स्केल से ज़रा वेक्टर ड्रॉ करोगे तो यह अंसर आएगा देखो इसके अंदर वो क्या कह रहे है कि आप similar charges given है D पे, C पे, B पे और O पे Q, Q, Q और Q ठीक अब वो क्या कह रहे है कि सबका distance A, A, A and A forces of repulsion experienced by charge O O पे जो force लगेगी कौन लगाएगा D लगाएगा, C लगाएगा B लगाएगा, तीन-तीन लोग है फोर्स लगाने के लिए तो जो भी यह फोर्स लगाएगे due to P and D उसने का O पे कौन फोर्स लगाएगा B लगाएगा यह जो भी फोर्स लगाएगे इनकी फोर्स along C O equal है Along C O equal का मतलब का मतलब कै है तो बड़ा डागराम बनाता हूं वो यह कह रहा है कि suppose करो आपके पास एक चार जीरा एक चार जीरा एक चार जीरा और एक चार जीरा ठीक है? वो यह कह रहा है कि D O के उपर फोर्स लगाएगा बिलकुल लगाएगा कहां लगाएगा? यह लगाएगा रिपल्स लगाएगा यह लगाएगा फिर वो कहता है कि B B B O के उपर फोर्स लगाएगा यह लगाएगा यह भी लगाएगा CO equal है, यह CO की line है इस line के along equal है, यानि कि मेरे को इसका component इसके उपर निकालने है और इसका component इसके उपर निकालने है, वो component की value equal है, और वो component किसके along लेने है, along CO, तो CO के along equal है तो rules में आया है, वो क्या कह रहे है question में, इसने question में यह कहा, कि यहां पे D-force लगाएगा O-Pay B-force लगाएगा O-Pay तो इस force की value along CO AND इस force की value along CO बराबर है तो हम इस काम करें, पहले इस force को निकालते है, इस component को दोनों components को equal कर जेते हैं, आशर आएगा अपने आप तो देखो कैसे इसके अंदर ना ये angles ही कमाल की चीज़ है और जादा कुछ है नहीं इसमें करने वाला जैसे जैसे suppose ये लो थोड़ा बड़ा करके देखते है ठीक इसके अंदर सबसे पहली चीज angles given क्या है इसको एक बार दिला ध्यान से देख लेते है देखो आपको ये angle कितना given है थीटा 1 ये कितना given है थीटा 2 और ये कितना given है थीटा 3 आप मुझे सिर्फ ये बताओ कि अगर मैं कहूं कि मुझे ये angle चाहिए तो मैं शेड कर रहा हूं ये जो angle होगा वो vertically opposite angle है इसके साथ राइट तो अगर ये angle ये angle total थीटा 3 है ये थीटा 2 है तो ये angle कितना है थीटा 3 माइनस थीटा 2 है तो अगर ये थीटा 3 माइनस थीटा तो ये भी क्या होगा थीटा 3 माइनस थीटा 2 क्या step clear है पहला ठीक है similarly अगर मेरे को ये angle चाहिए मैं शेड कर रहा हूं ये angle and ये वाला angle are vertically opposite angle तो अगर ये angle total थीटा 2 है ये थीटा 1 है तो ये कितना है थीटा 2 माइनस तो सही है ये angle भी तो vertically opposite से दुन्हों angles आ गई है clear है या तक ठीक put out इसमें अब इसमें इस force का component along this line क्या बनेगा this force into cos of थीटा 3 माइनस थीटा 2 और इस force का component इसके along क्या बनेगा f of do cos of थीटा 2 माइनस थीटा 1 और वो क्या कह रहा है ये दोनों forces की value exactly सेम है तो एक्वेट करके देखें तो इस question में ये forces को अमने निकाला ये forces को अमने निकाल दिया अब इनके components को equate करते हैं तो components में equate करने का मतलब ये लो ये दोनों components में क्या कर दिया इनने equate कर दिया yellow force का magnitude charges का बराबर है तो ये कट जाएगा और अंदर वाले एंगल एक्वेट हो जाएंगे एक्वेट होके ये आपको option आजाएगा अंसर आजाएगा अंदर कुछ नहीं है इसके force equate करके एंगल की ratio एंगल के बीच में relation निकाले है क्या relation है तो क्या ये पॉइंट सबको समझ में आ रहे है सारी गेम सिरफ सिरफ और सिरफ प्रैक्टिस की है आप अगर ये उच्छो मुझ से कि सर इस आज के lecture में से या पुराने lecture में से कितना आएगा पेपर में CBSE में दो नंबर का आएगा कॉंपटिशन में शायद एक नंबर एक कोश्चन आ जाए शायद आप गोगे फिर ये चार लेक्टिर किस लिए ये ब्रेन की एक्सराइज है ये ब्रेन की ट्यूनिंग हो रही है कि आप चार्जिस को ठीक तरीके से परे समझ लो आपको तो कन्फूजन आओ कि कौंसा वेक्टर कहां पर लगेगा ये उसी की प्रैक्टिस हो रही है और कुछ नहीं हो रहा तो पॉइंट क्लियर है यहां तक ऑन्लेन वालों को क्लियर है तो अगली बार हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत सही चैप्टर है इजी चैप्टर है और आपको इजी भी लगेगा क्योंकि अब नहीं अल्रड़ी किया हुआ इससे नीचे रहेगा ठीक जा सकते हो आप कि